आज हम बनाएंगे ऐसी मिठाई जो कि हर किसी की फेवरेट होती है, लेकिन ये हलवाई की दुकान पे सबसे महंगे दामों में मिलती है और हमें ऐसा लगता है कि अगर हम इसे घर में बनाएंगे तो ये बनेगी नहीं। इसकी इतनी आसान रेसिपी है कि अगर आप इसे एक बार देख लेंगे ना तो आप हर बार घर पर ही बनाएंगे। और मैंने ये मिठाई थोड़ी सी चीनी के साथ ढाई litre दूध में एक किलो मिठाई बना करके तैयार की है। आप सब भी ट्राई कीजिएगा, सबको बहुत पसंद आएगी। तो हेलो एवरीवन, मैं Sona awesome food with Sona में आप सभी का स्वागत करती हूँ। क्योंकि त्यौहार आ रहे हैं, करवा चौथ भी है, दिवाली भी है, तो मिठाइयाँ हम बाज़ार से लाते ही हैं, लेकिन अगर हम घर में आसानी से एकदम टेस्टी और हेल्दी मिठाई बना करके तैयार कर लेंगे तो हमें बाहर से लाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो ये पूरी मिठाई बनाने के लिए ना मैंने ढाई litre दूध का इस्तेमाल किया है और अभी मैं डेढ़ litre दूध ले रही हूँ, जिसे मैंने गर्म करने के लिए रख दिया है। अच्छा, कुछ तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक छन्नी ले ली है और ये दूध बॉयल होने के लिए छोड़ दिया है। अच्छा, आप सभी से ना एक बात और कहना चाहती हूँ, अगर आप सभी मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दें। और आज की मिठाई की रेसिपी आप सबको पसंद आए तो एक कमेंट करके ज़रूर से बताएं कि आप सबको मिठाई की रेसिपी कैसी लगी है। और इस मिठाई की सबसे ख़ास बात ये होती है कि बहुत ही कम मीठी बनती है। आप जितनी कम चीनी चाहें उतनी कम डाल सकते हैं, बहुत ही हेल्दी तरीके से बनती है और सबको बहुत पसंद आती है। कलाकंद मिठाई तो ऐसा कोई होगा नहीं जिसे नहीं पसंद आएगी। और ख़ास बात यह है कि ये इतने कम समय में तैयार हो जाती है, तो अगर आप घर में बनाएंगे तो और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी। अच्छा, दूध बॉईल हो चुका है, मैंने इसे उतार कर रख दिया है गैस के नीचे। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा विनेगर लेंगे और थोड़ा सा पानी लेंगे। हमें इस दूध को फाड़ना है, इसका छेना निकालना है, यानी कि पनीर निकालना है। अच्छा, अलग-अलग रेसिपी के लिए अलग-अलग तरीके से दूध फाड़ा जाता है। जैसे अगर हम छेना बनाने के लिए दूध फाड़ेंगे तो उसके लिए अलग तरीके से दूध फाड़ते हैं। तो जैसे हम छेना बनाते हैं तो उसमें हम थोड़ा सा ठंडा करते हैं, मतलब पीने लायक गर्म रहे दूध, उतना गर्म में हम विनेगर डालते हैं। और जो ये कलाकंद मिठाई बना रहे हैं इसको हम तुरंत गरम-गरम दूध में डालते हैं, लेकिन गैस की फ्लेम पे रखते नहीं हैं। तो सारे तरीके अलग-अलग होते हैं, तो आप जो भी रेसिपी बनाएं ना अलग-अलग तरीके से ही दूध फाड़ें, तभी परफेक्ट बनेगी। अच्छा, दूध एकदम गर्म था, मैंने सारा विनेगर डाल दिया है। अब हम थोड़ा सा वेट करेंगे, लगभग पाँच से छः मिनट, ये अपने आप ही फटने लगता है। अच्छा, विनेगर भी ना आपको एक ही बार में सारा नहीं डालना है, दो से तीन बार में आप धीरे-धीरे डालेंगे तो लगभग पाँच से सात मिनट लग जाते हैं दूध फाड़ने में, गैस की फ्लेम को उतारने के बाद में। ये देखिए अच्छे से दूध फट चुका है। तो जैसे ही ये हरा हरा सा पानी दिखने लगेगा ना, ये दूध अच्छे से फट चुका है। अब हम क्या करेंगे कि इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे और फिर स्ट्रेन करेंगे। और स्ट्रेन करने के लिए आप कोई सूती कपड़ा ले लीजिए या कोई सा भी आप कपड़ा ले लीजिए, उसमें डाल करके स्ट्रेन कर लेंगे। अच्छा, कलाकंद मिठाई आप सभी ने कभी ट्राई की है? अगर की हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और अगर नहीं की हो तो इस तरीके से ट्राई करें, आप एक ही बार में बिल्कुल परफेक्ट मिठाई बना लेंगे। और अगर आपकी एक ही बार में परफेक्ट मिठाई बन जाए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो बिल्कुल सिंपल प्रोसेस है, कुछ भी इसमें ज़्यादा झंझट नहीं है। अच्छा, क्योंकि मैंने विनेगर डाला हुआ है तो ये थोड़ा सा खट्टापन है इसमें, तो अच्छे से ठंडे पानी से एक से दो बार धो लेंगे। और अब हम इसमें क्या करते हैं कि इसकी पोटली बना करके हम पानी ज़्यादा निचोड़ेंगे नहीं, जैसे हम पनीर बनाते हैं या फिर छेना के लिए निचोड़ते हैं ना, ऐसा नहीं इसमें करेंगे। हल्का सा पानी जो रहता है वो थोड़ा थोड़ा सा निकाल देंगे, बाकी ऐसे ही थोड़ा सा रेस्ट पे रख देंगे। और जो भी निकलेगा पानी वो अपने आप थोड़ा सा निकल जाएगा, बाकी दबा दबा के नहीं निकालना है, नहीं तो सारा मॉइस्चर निकल जाएगा और फिर एकदम हार्ड बर्फ़ी बन कर के तैयार होगी। तो इसे मैंने रख दिया है। अब हम सेकेंड प्रोसेस पे चलते हैं। तो मैंने एक कढ़ाई रखी है गैस पे, थोड़ी सी भारी तले की कढ़ाई रखेंगे। मैंने यहाँ पर लोहे की भारी तले की कढ़ाई ली है। अब जो एक लीटर बचा हुआ दूध था उसे मैंने कढ़ाई में डाल दिया है। अच्छा, ये मिठाई बनाने के लिए ना हल्की कढ़ाई नहीं लेनी है, थोड़ी सी भारी तले की ही लेनी है। तो अब जब तक कि दूध यहाँ पे बॉईल हो रहा है, हम पनीर अपना चेक कर लेते हैं। तो पनीर को निकालेंगे और एक कोई ग्रेटर ले लेंगे, ये छोटा वाला छेद का ग्रेटर लेंगे और इसकी पोटली अभी पहले हम चेक करते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट एकदम बढ़िया सा पनीर निकल के तैयार हुआ है। अच्छा, अगर आपको होममेड पनीर की रेसिपी देखनी हो तो आई बटन में लिंक दे दूँगी। होममेड पनीर की भी रेसिपी मैंने शेयर की हुई है, वो थोड़ा सा अलग तरीके से बनता है। ये मैंने इस बर्फ़ी के लिए बनाया है। तो इस तरीके से आप सब्ज़ी बनाने के लिए या छेना बनाने के लिए पनीर नहीं बनाएंगे। तो वो वाला वीडियो आप ज़रूर से देखिएगा, आप घर में आसानी से बिल्कुल मखमली पनीर, क्रीमी पनीर बना लेंगे। तो हम क्या करेंगे कि इस सारे पनीर को ग्रेट करेंगे और बीच-बीच में दूध को चलाते रहेंगे ताकि लगे नहीं। अच्छा, ऐसा हम इसलिए करते हैं ताकि ये बिल्कुल इवन हो जाए, और अगर हम ऐसे ही डालेंगे ना तो फिर ये परफेक्ट नहीं बनता है। तो हम इसे मैश नहीं करेंगे हथेलियों से, इसे हम ग्रेट ही करेंगे। या अगर आपके पास मैसर हो जिससे हम आलू मैश करते हैं उससे भी आप कर सकते हैं, लेकिन हथेली से नहीं करेंगे, जैसे हम छेना बनाने के लिए करते हैं उस तरीके से नहीं करेंगे। देखिए ये बिल्कुल इस तरीके से दानेदार मैश हो चुका है और दूध भी हमारा लगभग गाढ़ा होने लगा है। तो हम इसे साइड में रखते हैं और दूध को देखते हैं। तो इस मिठाई को बनाने के लिए ना आप जो चीनी रहती है वो कम ही रखेंगे। अच्छा, जो दूध रहता है ना, ये जो गाढ़ा हम करते हैं, इसकी कंसिस्टेंसी आपको बहुत ध्यान रखनी है। अगर आपको यहाँ पर थोड़ी सी मिस्टेक हुई तो फिर गड़बड़ हो सकता है, मिठाई सही नहीं बनेगी। तो मैंने यहाँ पर 1 कप चीनी ली है, तो उसे मैं 2-3 बैच में डालूँगी। पहले मैंने आधी डाल दी है और इसे हम चलाते रहेंगे। आप चाहें तो आधे कप भी यूज़ कर सकते हैं। मेरे घर में थोड़ा सा ज़्यादा मीठा खाया जाता है इसलिए मैं थोड़ी सी ज़्यादा ही ले रही हूँ, बट इस रेसिपी में ना बहुत ज़्यादा चीनी नहीं पड़ती है। तो 2.5 litre दूध में 1 कप चीनी यानी कि 250 ग्राम के आसपास चीनी होगी, तो इतनी तो पड़ ही जाएगी।
तो जैसे ही एक बैच की चीनी घुलेगी ना, हम दूसरे बैच की भी चीनी डाल देंगे। और आपको क्या करना है कि फ्लेम को मीडियम ही रखना है, क्योंकि अभी थोड़ा सा गाढ़ा हो रहा है। अगर ये तली में लगने लगा ना तो फिर इसके जले की महक बहुत बेकार बना देगी मिठाई को। तो चलिए हम इसको चलाते चलाते देखते रहेंगे। देखिए इस तरीके की गाढ़ी हो चुकी है और अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं। तो जो मैंने पनीर ग्रेट करके डाला था वो डाल देंगे। अब देखिए जो इसकी कंसिस्टेंसी रही ना वो थोड़ी सी रेवड़ी से थोड़ी सी पतली थी, तो यही कंसिस्टेंसी में डालेंगे। और जो पनीर मैंने डाला हुआ है इसके बाद में आपको ज़्यादा से ज़्यादा पाँच मिनट तक ही गैस पर रखना है, बहुत ज़्यादा देर नहीं रखना है। अगर आप ज़्यादा देर रखेंगे ना तो पनीर जो है वो हार्ड हो जाता है, फिर जब आप खाएंगे ना तो दांतों में चिपकेगा, फिर वो फ्लेवर नहीं आएगा एकदम जूसी वाला, जैसे हम मार्केट से लाते हैं ना, एकदम जूसी जूसी कलाकंद होती है, बिल्कुल मुंह में जाते ही घुल जाने वाली। और घर में बना रहे हैं तो घर की तो बात ही अलग है, घर में अगर आप परफेक्ट तरीके से बनाएंगे तो मार्केट से भी बढ़िया बनेगी। और ये मिठाई ना मैं करवा चौथ के लिए ही बना रही थी, मम्मी के लिए, बाहर से नहीं मंगाई थी। तो देखिए इसे चलाते चलाते जब तक कि सारा पानी और जो रबड़ी है ना वो सारा अच्छे से मिक्स नहीं हो जाता, आपको देखने में लगेगा कि जो पानी है ना वो छूटना बंद हो गया है, मतलब एकदम मिक्सर एक जैसा हो गया है और ये तली में बिल्कुल छूटने लगा है। देखिए ये जो मिठाई रहती है ना ये थोड़ी सी जूसी ही रहती है, टाइट बिल्कुल नहीं रहती है। आप इसमें कम चीनी डालें चाहे ज़्यादा चीनी डालें, मतलब बहुत ज़्यादा तो नहीं पड़ती है, थोड़ी सी जूसी मिठाई ही रहती है। और इसे आप चाहे तो बारह घंटे तेरह घंटे कितनी देर के लिए भी रखेंगे, ये जैसे ही आप कढ़ाई से निकालेंगे ना बिल्कुल उतनी ही सॉफ्ट रहेगी। तो हम गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं। देखिए इसका टेक्सचर देखिए, ये तली में छूट रही है, बिल्कुल भी चिपक नहीं रही है और बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो चुकी है। एक एक दाना बिल्कुल अलग-अलग दिख रहा होगा आपको। तो गरम-गरम ट्रांसफ़र नहीं करेंगे कोई भी, आप बर्तन ऐसा ले लीजिए जिसमें कि इसे आप रख सकें दो से तीन घंटे के लिए सेट होने के लिए, क्योंकि ये मिठाई ऐसी नहीं होती है कि बहुत ज़्यादा एकदम टाइट बन जाए तुरंत। इसे थोड़ा सा टाइम चाहिए होता है दो से तीन घंटा सेट होने के लिए। तो मैंने ऐसा एक बॉक्स ले लिया जिसे मैं बंद कर सकूँ, खुला करके नहीं रखना है। एक आधा या एक घंटे बाद जब ये ठंडी हो जाएगी ना तो इसे बंद करके रख देंगे, ताकि ये बिल्कुल हार्ड नहीं हो ऊपर की परत। और इसे हम अच्छे से सेट कर देते हैं और इसे हम तीन से चार घंटे बाद देखेंगे। तो देखिए तीन से चार घंटे बाद बिल्कुल अच्छे से सेट हो चुकी है। और अब आप चाहें तो कोई भी ड्राई फ्रूट इसे सजा लें और इसे अभी हम कट करके दिखाएंगे कितनी सॉफ्ट बन करके तैयार हुई है। अच्छा, ये रेसिपी आप सब मेरे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो ज़रूर कर लें। तो देखिए बिल्कुल मार्केट से भी बढ़िया एकदम सॉफ्ट बन करके तैयार हुई है, कटने से ही लग रही होगी। और ये इतनी सॉफ्ट बनी थी ना, थोड़ा सा ये बर्तन बड़ा था तो ये निकालने में बड़ी दिक्कत हुई, काफ़ी सारे पीस तो निकालने में ही टूट गए थे। बिल्कुल दानेदार थी ना एकदम, देखिए बिल्कुल मुलायम बन करके तैयार हुई है। बिल्कुल मार्केट से भी ज़्यादा बढ़िया प्योर मिठाई है, क्योंकि हमने इसे घर में बनाया हुआ है। तो इस दिवाली या भैया दूज पे ये मिठाई घर में ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और फिर कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि कैसी बनी है। और आप सब ये रेसिपी कहाँ कहाँ से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।
तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.